दोस्तों, आज हम कस्टमर के यहाँ पे आए हुए हैं और यहाँ पे हम आपको दिखाएँगे कि फ्रिज में बार बार चोकिंग की प्रॉब्लम आ रही है। इसको हम किस तरीके से ठीक करेंगे और क्या क्या इसमें हम चेंज करेंगे। देखिए, हमने अंदर से फ्रीजर के कैपलरी काट दिए। ये देख लीजिए, कैपलरी दोनों साइड से कटी हुई है और इसमें गैस दोनों साइड से निकल रही है। फ्रीजर से भी आ रही है और आपकी जो पीछे साइड फ़िल्टर से कैपलरी आ रही है, उसमें भी गैस आ रही है। हमको ऐसा लग रहा था कि जैसे कैपलरी फ्रीजर के अंदर से चोक हो रही है, तो इसीलिए हमने इसको थोड़ा सा बढ़ा के काटा है। इससे ये हमें पता चल गया कैपलरी सही तरीके से चल रही है। इसमें मेन प्रॉब्लम क्या है वो हम आपको बता रहे हैं। इसके अंदर जो हमने कैपलरी के ऊपर उंगली लगा के देखा है, देखिए ये इस तरीके से, इसमें हल्का हल्का मॉइस्चर और पानी टपक रहा है। ये देख सकते हैं, उंगली लगा रहे हैं। तो इस तरीके की जब प्रॉब्लम आती है तो फ्रिज अक्सर कर बार बार चोक करती है। इस कंडीशन में हम कैपलरी चेंज करते हैं। अगर प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, जैसे फ्रीजर के अंदर आपको लगे कि कंप्रेसर के अंदर भी पानी उतर गया है, तो इस कंडीशन में हम फ्रीजर का ऑयल भी चेंज करते हैं। ये देखो, कैपलरी हमने कट कर दिया और इसको दिखा रहे हैं कि इसमें होल है प्रॉपर, नई कैपलरी डालेंगे इसके अंदर। हम प्रीचर फ्रिज के पीछे आके फ्रीजर में एक होल करेंगे जिससे कैपलरी हमारी अंदर आ जाए। ये देख लीजिए, होल हो गया है, आप लोग देख सकते हैं। इस होल से हम कैपलरी अंदर को लेंगे। अंदर डालने के बाद इसकी हम सेटिंग करेंगे। कैपलरी को पहले हमें अपना जो गैस सिलेंडर होता है चौंतीस नंबर का छोटा वाला गोदरेज का, उसके ऊपर या बुटेन के ऊपर लपेट लेनी लपेट लेना चाहिए ताकि कैपलरी जो है एक छल्ले के रूप में बन जाए। ये देख लीजिए, हम फ्रीजर के अंदर टाका लगा रहे हैं। फ्रीजर के अंदर जब आप टाका लगाएं तो ये ध्यान रखें कि कहीं ऐसा तो नहीं कोई बॉडी पार्ट्स जल रहा है। ये देख लीजिए, कैपलरी इसके अंदर जो पुरानी लगी हुई थी हमने गर्म करके निकाल दिया है। अब इसके अंदर नई कैपलरी लगा रहे हैं और टाका लगा रहे हैं। जब ऐसा करें तो आप कस्टमर से तवा मांग लें या कोई प्लेट हो कस्टमर के यहाँ, वो प्लास की सहायता से ऊपर साइड बॉडी में लगाए रहे हैं ताकि नीचे की जो लो है ऊपर बॉडी में ना लगे। बहुत सारे हमारे टेक्नीशियन भाई काम करते हैं तो क्या होता है कि फ्रिज कस्टमर का जल जाता है ऊपर साइड का, तो उसमें कस्टमर भाई लोग बोलते हैं भाई देखो आपने जला दिया। तो इस कंडीशन से बचने के लिए कि फ्रीजर आप जब टाका आप लगा रहे हो तो ऊपर की बॉडी ना जले, इसके लिए या कि आप गीला कपड़ा पेच की सहायता से ऊपर कस दें। अगर आपके पास गीला कपड़ा ना हो तो हर कस्टमर के यहाँ आपको तवा ज़रूर मिल जाएगा।
हैंडल वाला होता हुआ या विदाउट हैंडल के। अगर हैंडल वाला होगा तो सबसे बढ़िया रहेगा, आपको पकड़ने में आसानी रहेगी। और उसको ऊपर साइड लगाएँ और लगाने के बाद टाका लगाएँ। फ्रीजर का टाका हमारा कंप्लीट हो चुका है और ये आप बाहर कैपलरी देख रहे हैं, छल्ले में है। अब हम फ्रीजर के कंडेंसर को फ्लश करेंगे। आप लोग देखिए कितनी गंदगी निकल रही है, ये हाथ पे हमारे देख सकते हैं, ये देखिए। तो इस तरीके की जब डस्टिंग निकल रही होती है तो ये हमारे फ़िल्टर को चोक कर देती है। और जब फ़िल्टर में इसमें गैस चलती है तो वो कैपलरी के अंदर जाती है तो डस्ट भी कुछ चली जाती है, बारीक डस्ट, जिससे हमारी हमारी कैपलरी कभी कभी तो बिल्कुल ही चोक हो जाती है। अब इसमें देखिए कितनी डस्ट निकल रही है। इस तरीके की डस्ट जब बन जाती है तो हम इसको कंडेंसर को थोड़ा सा पेचकस की सहायता से इसको हिलाते हैं ताकि इसके अंदर जो डस्ट है वो निकल जाए। अब देखिए हम फ्लश दोबारा करेंगे, फिर ये देखिए डस्ट निकल रही है और ये डस्ट फ्रिज को चलने नहीं देती। और इस डस्ट का मेन बनने का कारण क्या है कि जब हमारा फ्रीजर लीक होता है तो कस्टमर भाई लोग ध्यान नहीं देते हैं, उसको ऐसे ही चलाते रहते हैं, या कभी-कभी कस्टमर भाई लोग उसके ऊपर एम सील लगा देते हैं लाके और चालू कर देते हैं फ्रिज। कभी भी फ्रीजर में चाकू लग जाए तो आप ऐसा कतई ना करें, फ्रीजर को तुरंत बंद कर दें। बंद कर देने से जो आपके फ्रीजर के अंदर बर्फ़ है उसका पानी अंदर नहीं जाएगा, अगर चला भी जाएगा तो आप चालू नहीं करेंगे तो वो कंप्रेसर में नहीं जाएगा। अगर कंडीशन कभी चाकू लगने की आती है तो आप सबसे पहले फ्रीजर को बंद कर दें और उसके अंदर जो भी बर्फ़ है उसको धीरे धीरे छुड़ा के बाहर फेंक दें और एक कपड़ा सूखा डाल दें ताकि पानी उसी में सारा सोख ले, फ्रीजर के अंदर ना जाए। कंडेंसर फ्लश हो चुका है और हम टाका लगाएंगे जो नई कैपरी लगाई उसमें और फ़िल्टर में। कभी-कभी कस्टमर भाई लोग एक बहुत बड़ी गलती कर देते हैं कि फ्रिज को एमसील या फेविक्विक डाल के किसी तरीके से ब्लॉक करके और चालू कर देते हैं। उसमें तो कभी-कभी ऐसी कंडीशन आ जाती है कि हमारा कंप्रेसर ही ख़राब हो जाता है। अगर आपका फ्रिज एक से दो दिन या तीन दिन चल जाता है कंटिन्यू रनिंग में, तो जो फ्रीजर के अंदर पानी आया हुआ है वो कंप्रेसर में उतर जाता है, फिर आपको बहुत प्रॉब्लम होती है। ये जो डस्टिंग आपको दिख रही थी हाथों में, हाथ पे आ रही थी कार्बन, ये जब कंडेंसर के अंदर पानी और गैस और ऑयल तीनों चीज़ें एक साथ मिक्स होकर घूमती हैं तो कंडेंसर के अंदर जंग लग जाता है। उसकी ये डस्ट थी आप लोगों को जो नज़र आ रही थी। अब हम फिल्टर पर टाका लगा रहे हैं।
फ़िल्टर पे जब भी टाका लगाएँ, फ़िल्टर और तुम्हारा कंडेंसर के बीच, दोनों के बीच लोहे का पाइप होता है। जो कंडेंसर का पाइप होता है वो लोहे का होता है और फ़िल्टर जो होता है वो कॉपर का होता है। तो इसमें टाका आपका डायरेक्ट वेल्डिंग रोड से नहीं लगेगा। तो इसमें हमेशा फ्लश की ज़रूरत पड़ती है। आप थोड़ा सा फ्लश लगा दें, टाका बहुत अच्छी तरीके से लग जाएगा। और फ्रीजर का जब भी टाका लगाएँ तो थोड़ा सा फ़िल्टर के ऊपर साइड में ज़्यादा दूर तक टाके का माल डाल दें वेल्डिंग रोड का। कभी कभी ऐसी कंडीशन आ जाती है कि आप टाका यहाँ पे लगा रहे होते हैं, लेकिन थोड़ा सा आगे बढ़ के फ़िल्टर लीक हो जाता है। जैसे तो टाका हम लगा रहे हैं, इसकी जड़ में लगाएँगे, फिर थोड़ा सा माल ऊपर भी डाल देंगे। ये देखिए, ताकि जो है आपका टाका आगे से ना लीकेज करे। और टाका जब भी लगाएँ तो अच्छी तरीके से लगाएँ। ये देखिए, टाका हमारा कंप्लीट हो रहा है। ये देखिए, अब हम आगे कैपिलरी का टाका लगाएँगे। अगर हमारी दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगती हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, करिए, ताकि कोई भी नई वीडियो आए तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। हमारे चैनल पे बहुत सारी वीडियो पड़ी हुई हैं, एसी की, फ्रिज की, गैस गीज़र की, और अदर कोई हमें जानकारी मिलती है तो हम उसकी वीडियो ज़रूर डालते हैं उसके ऊपर। तो आप लोग हमारे चैनल को देखते तो हैं, पर कुछ लोग सब्सक्राइब भी नहीं करते, ना लाइक करते हैं, तो थोड़ा हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है नई वीडियो डालने का कि हमारा चैनल देखा जा रहा है और लोग हमें हमारी दी हुई जानकारी से संतुष्ट है। ये देखिए, अब टाका लग चुका है कैपिलरी का और इसको हम अब फ्रीजर को फ्लश करेंगे। कभी-कभी ऐसा होता है कि फ्रीजर के अंदर थोड़ा बहुत मॉइस्चर होता है। जब आप कैपिलरी का टाका लगा दें उसके बाद इसको थोड़ा सा फ्लश कर देना चाहिए फ्रीजर को भी। अभी देखो फ्रीजर को फ्लश किया जा रहा है। फ्रीजर को इतना ज़्यादा तेज़ी से दबाव में भी ना रखें कि आपका फ्रीजर कभी-कभी ज़्यादा दबाव दे देते हैं तो हल्का सा टेढ़ा मेढ़ा हो जाता है। देखिए हल्का सा मुड़ गया है फ्रीजर। इसके अंदर किसी ने पहले जब गैस डाली है तब का ये मुड़ा हुआ है। तो दबाव इतना ज़्यादा मत बनाएं कि फ्रीजर आपका मुड़ जाए। अब इसका हमने टाका जो आपका फ्रीजर से आ रहा है उसको लगा देंगे और उसके बाद हम इसको वैक्यूम करेंगे। अगर आपके पास वैक्यूम पंप है तो वैक्यूम पंप से इसको वैक्यूम कर सकते हैं, नहीं है तो कंप्रेसर की सहायता से। अगर आपके पास कंप्रेसर भी नहीं है तो इसको सेल्फ वैक्यूम भी कर सकते हैं।
तीन तरीके से ये आप वैक्यूम कर सकते हैं। अब ये हमारा वैक्यूम हो चुका है और इसमें हम गैस डालेंगे। ये देख लीजिए, ये सिलेंडर में लगा दिया और गैस इसके अंदर डालेंगे। आप लोग हमारे चैनल को लाइक ज़रूर की जाए, करा करें और सब्सक्राइब भी करा करें। देखिए ये गैस पड़ रही है, गैस हमने खोल दी, ये गैस जा रही है फ्रीजर के अंदर। इसमें गैस सिलेंडर में 100 ग्राम के आसपास है, तो इसलिए हम थोड़ा सा उल्टा कर देंगे ताकि लिक्विड इसके अंदर चला जाए। खड़े सिलेंडर में प्रेशर ज़्यादा ज़्यादा है, इसलिए कभी-कभी कूलिंग फ्रिज हमारा कम करता है। तो इसलिए जब भी डालें, अगर गैस कम हो सिलेंडर के अंदर, तो आप सिलेंडर को उल्टा कर दीजिए। उससे क्या होगा, आपका लिक्विड भी चला जाएगा अंदर और प्रेशर भी चला जाएगा। अगर प्रेशर ज़्यादा चला जाता है तो कभी-कभी मशीन कूलिंग करती है पर ढंग से नहीं करती है। तो इसलिए जब भी गैस डालें तो सिलेंडर को एक बार उल्टा ज़रूर करें ताकि थोड़ा लिक्विड ज़रूर चला जाए, क्योंकि बड़े सिलेंडरों में अक्सर कर ये प्रॉब्लम हो जाती है कि उसके अंदर प्रेशर लास्ट में रह जाता है और हम प्रेशर डाल के चले आते हैं, मशीन कूलिंग सही नहीं करती है। ये देखिए, अब इसमें गैस लगभग पूरी होने वाली है। आपको हम दिखाएंगे कि इसका बैक प्रेशर कितना रखते हैं। और जब गैस डालें तो उसके बाद लीक टेस्टिंग भी कर लें फ़िल्टर के ऊपर, क्योंकि जब गैस इसके अंदर पड़ जाती है तो सबसे ज़्यादा दबाव यहीं पे होता है, फ़िल्टर के ऊपर और कैपिलरी के ऊपर। और दूसरा आपका पाइप है कंडेंसर का, ये हमारे पास लीक एक्सपर्ट है, इससे हम लोग लीक टेस्टिंग करते हैं। देखिए अब गैस पूरी हो चुकी है। गैस जब पूरी हो जाती है तो हम सिलेंडर को हटा देते हैं और आपको दिखा रहे हैं। देखिए 10 बैक प्रेशर चल रहा है, जीरो से और 50 के बीच दो डंडियाँ हैं, इसके 10 बैक प्रेशर हमने छोड़ दिया है। अब इसको हम पंच करेंगे और पंच करके गैस को लॉक कर देंगे। गैस लॉक करने के बाद हम इसको ट्यूब कटर की सहायता से काट देंगे और काटने के बाद इसको पंच कर देंगे। अगर इन केस आपको डाउट हो कि मशीन बीच में स्टॉप हो सकती है या चोक कर सकती है, तो इसको आप टाँके को इसकी जगह पे पिनवाल लगा सकते हैं। वैसे दिक्कत आती नहीं है, अगर आपको डाउट लग रहा हो तो पिनवाल भी लगा सकते हैं। ये देख लिए, देखिए हमने पाइप को काट दिया है और इसमें अब ब्लॉक कर देंगे इसको, पाइप को, ताकि हमारी गैस बाहर ना निकलने पाए।
टाँका कहीं का भी लगाएं आप, अच्छी तरीके से लगाएं, क्योंकि मेन टाँके का ही खेल है एसी की लाइन में, एसी या फ्रिज की लाइन में। टाँका लग के कंप्लीट हो चुका है और हम इसका पंचिंग टूल हटा देंगे। पंचिंग टूल हटा दिया है और ये जो कैपलरी लगाई थी पीछे, इसके छल्ले को हम फिल्टर पे या जहाँ पे आपको सटीक जगह वहाँ पे टाई बेल्ट की सहायता से बांध देते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ आपको मिलेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। आप लोग हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ताकि आने वाली नेक्स्ट वीडियो आपको मिल जाए। आने वाले कुछ टाइम के बाद हम इसके ऊपर आपको गीजर की और फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन की वीडियो डालेंगे, वो आप लोग देख सकते हैं। अब इसके पीछे का जो हमारा फ्रीजर से पानी आता है उसके पीछे एक प्लेट लगी होती है, उसको लगा देंगे। ये देखिए इसका फ़िल्टर है, इसके अंदर कितनी डस्टिंग है आप लोग देख सकते हैं। ये देखिए, मेन कारण इसका फ़िल्टर ही था जो सबसे ज़्यादा इसके अंदर डस्टिंग भरी हुई थी। ये देखिए कितनी इसके अंदर जो दाने होते हैं वो वाइट कलर के होते हैं, ब्राउन से हल्के ब्राउन से लाइट। देखिए किस तरीके के हो गए हैं, ये सारे मिट्टी जैसे हो गए हैं। तो इसलिए कभी भी हो फ़िल्टर ज़रूर चेंज करें। ये आप लोग अंदर देख सकते हैं कि इसके अंदर कितना कार्बन और जंग है इसके अंदर। यही बार बार हमारी फ्रिज को गैस जाने से रोक रही थी, इसी वजह से बार बार प्रॉब्लम आ रही थी। अब हम आ गए हैं फ्रीजर की तरफ। ये देखिए, और फ्रीजर में कूलिंग आ चुकी है। नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट टॉपिक के साथ हम ज़रूर मिलेंगे। धन्यवाद।